बिहार के मध्यपूरा में एक दरोगा को महीला के साथ आपत्ती जनक सिती में देखने के बाद गाउं के लोगों ने दरोगा को बंधत बना लिया बिहार पुलिस की उस्वक्त कीकिरी हो गई जब बंदग बनाए गए ASI को छुडाने आई DSP और SGO को लोगों के भारी व्योस का सामना तरना पड़ा दरसल मधेपूरा के चोसा थाना में तेनाथ ASI प्रभाकर राय को कुछ गाहँवालों ने एक महिला के घर आपत्ती जनक हालत में रंगे हातों पकड़ लिया इस पर ग्रामिक भड़क गए और आरोपी दरोगा को मही बंदग बना कर पिटाई कर दी जब इसके एक खबर उदे किशुन गंच अनुमंजल के SDO और DSP को मिली तो वे भारी पुलिस बल के साथ आरोपी दरोगा को छुडाने पहुचे SDO और DSP के दरोगा को छुडाने पहुचने के बाद ग्रामिन और गुस्से में आ गए और वो उसे छुडाने के लिए तयार नहीं हुए जब विरिष्ट अधिकारियों ने ग्रामिनों को बताया कि आरोपी दरोगा को गिरफतार किया जाएगा और उसके खिलाफ सफ्त कारेवाही की जाएगी तब ग्रामिन तयार हुए गामवालों की शिकायत पर आरोपी दरोगा के खिलाफ केस भी दर्ज किया गया इस मामने को लेकर उद किशुन गंज के SGOP जेड हसन ने बताया कि पुलिस को सूचना मिले कि एक महिला के घर लोगों ने किसी अज्यात व्यक्ति को घेर लिया है हलांकि वहाँ पुँचने के बाद पता चला कि जिस स्थानिय लोगों ने बंदत बना रखा था वो उसी शेतर के थाने का ASI था महीं उदाक किशुन गंज के DSP पी यादव ने भी आरूपी दरोगा को लेकर वादा किया कि उसके खिलाफ सकते सकत कारेवाही की जाएगी गिरामनों को स्थापित परवाकर रहा है उसके घर में है उसी आलोक में गिरामनों का ये आरूप था कि ने इस घर के साथ कुछ गलस संबंद है इसी में आत्रोसित गिरामनों के द्वारा लोगों को बाचित हम लोग किये आ करके फिर उसको वहां से ब्रामत किये और फिर नोगों ने जो एक पेटसन दिया है लिद करके कानुनी कारवाही के लिए परवाकर राय के उपर अभी उसको हम लोग हिरासत में ले लिये हैं और प्रार्थमी की दर्श करके जो अगरतर कारवाई कानूनी परद्रिया होगी उसे साथ से कानूनी कारवाई की जाएगा कोई बटे होगी इसको सस्पेंशन से लेकर के परवाई को सुटी का जयागा अब नहीं होगी तटिए समाथ कर वाई कारवाय पर्ली कोहती आएगी परवाई होगी तेक एसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुच्क्राइब करें घन्ने वाल